गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं आयुष पुरोहित एक बार पुनः आपके साथ Navjyoti Global school के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा छः की हिंदी का पाठ नंबर बारह, जिसका नाम है संसार एक पुस्तक है। बच्चों, अभी तक हम कक्षा छः में ग्यारह पाठ पढ़ चुके हैं और आज हम पढ़ेंगे पाठ नंबर बारह। जो ये जो पाठ है बच्चों, ये जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखित है। ये जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखित एक पत्र का अंश है जो उन्होंने अपनी बेटी के लिए लिखा था। ठीक है, तो आइए हम पढ़ते हैं इसके कुछ अंश को। जब तुम मेरे साथ होती हो तो मुझसे अक्सर बहुत सी बातें पूछा करती हो और मैं उनका जवाब देने की कोशिश करता हूँ। लेकिन जब तुम मसूरी में हो और मैं इलाहाबाद में, तो हम दोनों उस तरह से बातचीत नहीं कर सकते। इसीलिए मैंने इरादा किया है कि मैं तुम्हें इस दुनिया की उन छोटे बड़े देशों में जो इस दुनिया में हैं उनकी छोटी छोटी कथाएँ लिखा करूँ। तो बच्चों, जवाहरलाल नेहरू जी अपनी पुत्री से कह रहे हैं कि बेटी, जब तुम मेरे साथ होती हो तो तुम मुझसे बहुत सारे सवाल करती हो, है ना, और मैं क्या करता हूँ, उन सवालों का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। लेकिन अब क्या है, जब तुम कहाँ हो, मसूरी में हो, है ना, जब तुम कहाँ हो, मसूरी में हो, और मैं कहाँ हूँ, इलाहाबाद में, तो हम दोनों आपस में बातचीत नहीं कर सकते, क्योंकि बच्चों उस समय टेलीफोन वगैरह नहीं होते थे, और होते भी थे तो सब लोगों के पास वो अवेलेबल नहीं होते थे। ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू जी कह रहे हैं कि मैं तुम्हें छोटे-छोटे क्या लिखूं, पत्र लिखा करूंगा। तुमने हिंदुस्तान और इंग्लैंड का हाल कुछ कुछ हाल इतिहास में पढ़ा है, लेकिन इंग्लैंड केवल एक छोटा सा टापू है और हिंदुस्तान जो एक बहुत बड़ा सा देश है, फिर भी दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है। अगर तुम्हें इस दुनिया का हाल जानने का शौक है तो तुम्हें उन सब देशों की, उन सब जातियों का जो इसमें बसी हुई हैं का ध्यान रखना पड़ेगा, केवल उस एक छोटे से देश का नहीं जिसमें तुम पैदा हुई हो। तो बच्चों, जवाहरलाल नेहरू जी यहाँ पर कह रहे हैं कि तुमने क्या इंग्लैंड और हिंदुस्तान का हाल कहाँ पढ़ा है, अपनी इतिहास की किताब में पढ़ा है, है ना।
और तो हिंदुस्तान क्या है? एक बहुत बड़ा देश है। कैसा देश है? बहुत बड़ा देश है। और इंग्लैंड क्या है? एकमात्र छोटा सा टापू है, है ना। लेकिन फिर भी हिंदुस्तान इतना बड़ा देश होने के बावजूद भी इतनी बड़ी दुनिया का क्या है? एक छोटा सा हिस्सा है। क्योंकि बच्चों दुनिया कितनी है? दुनिया बहुत बड़ी है। इस धरती में कितने देश हैं? बहुत सारे देश हैं, लगभग 200 के आसपास या उससे भी कहीं ज़्यादा देश हैं, है ना। तो उन देशों में इतनी बड़ी धरती में हमारे इंडिया कितना है? एक छोटा सा हिस्सा है, ये कह रहा है, ठीक है। ये जवाहरलाल नेहरू जी अपनी बेटी से कह रहे हैं। अब फिर जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं, अगर तुम्हें दुनिया ने दुनिया के हाल जानने का शौक़ है, यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू कहना चाहते हैं कि अगर तुम्हें दुनिया के समाचार जानने का शौक़ है कि किस देश में क्या घटित हो रहा है, कैसा वो देश में चल रहा है, वहाँ का कह सकते हैं कि वहाँ पर राजनीतिक ढांचा कैसा चल रहा है, वहाँ पर समाज कैसा चल रहा है, क्या क्या प्रक्रियाएं प्रतिक्रियाएं हो रही है, वहाँ का कल्चर कैसा है, है ना, वहाँ संस्कृति कैसी है, तो ये सब अगर तुम्हें जानने का शौक़ है तो तुम्हें क्या करना होगा? तुम्हें सभी जातियों का ध्यान रखना होगा, यानी कि तुम्हें सब प्रकार के लोगों का ध्यान रखना होगा जो कहाँ बसी हुई हैं, जो पूरी दुनिया में बसी हुई हैं। तभी क्या होगा, आप अच्छे से जान पाओगे, है ना, कि कौन से लोग कौन से कल्चर को फॉलो करते हैं, कौन सी संस्कृति को फॉलो करते हैं, कौन सी मान्यताएं उनकी हैं। तो ये सब जानने के लिए क्या करना पड़ेगा? सभी जातियों का ध्यान रखना पड़ेगा, और ना केवल उसका, उस देश का जहाँ तुम पैदा हुई हो, है ना। तो हमें, मुझे मालूम है कि छोटे-छोटे ख़तों में थोड़ी सी बातें ही बतला सकता हूँ, लेकिन मुझे आशा है कि तुम इन छोटी बातों को भी बड़े शौक से पढ़ोगी और समझोगी। एक दुनिया एक है और दूसरे जो लोग इसमें आबाद हैं वो हमारे भाई बहन हैं। तो जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि जो हे पुत्री, तो मैं बहुत छोटे-छोटे खत तुम्हें लिख रहा हूँ, बहुत छोटे-छोटे पत्र तुम्हें लिख रहा हूँ, लेकिन मुझे क्या है, मुझे यकीन है तुम इन छोटे-छोटे खतों को भी बड़े ध्यान से और मन लगा करके पढ़ोगे, जिससे तुम्हें क्या होगा, ये सारी बातें आसानी से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो फिर जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि दुनिया एक है और हम क्या हैं, इस दुनिया के में क्या है, हिस्से हैं। हम इस दुनिया के क्या हैं, हिस्से हैं। और दुनिया में जितने भी लोग बसे हुए हैं, यानी जो आबाद है, वो क्या है, हमारे सब भाई बहन हैं, ठीक है। जब तुम बड़ी हो जाओगी तो दुनिया और उसके लोगों, आदमियों का हाल मोटी-मोटी किताबों में पढ़ोगी। उनमें, उसमें तुम्हें जितना आनंद मिलेगा उतना किसी कहानी या उपन्यास में भी ना मिला होगा।
जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि जब तुम बड़ी हो जाओगी ना तो दुनिया का सारा हाल जानोगी, सारा हाल पढ़ोगी किसमें? मोटी मोटी किताबों में, है ना? तो क्या है, लेकिन आपको उतना आनंद नहीं मिला होगा। तो जवाहरलाल नेहरू जी क्या कहना चाहते हैं यहाँ पर? कि तुम्हें उतना आनंद किसी कहानी को, है ना, बच्चों को क्या होता है छोटी छोटी कहानियाँ पढ़ने का बड़ा शौक होता है। तो कहते हैं कि तुम्हें इतनी किसी कहानी से भी इतना क्या होगा, आनंद नहीं मिला होगा जितना कि किससे मिलेगा, जितना कि इस कविता से तुम्हें मिलेगा। ठीक है बच्चों, यहाँ तक सबको क्लियर हो रहा है ना कि जवाहरलाल नेहरू जी क्या अपनी बच्ची को समझाना चाह रहे हैं, किस किस तरीके की बातें वो उनको बता रहे हैं। अब जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि बच्ची तुम इन सब बातों को ध्यान में रखोगी और क्या करोगी, अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी करोगी। तो बच्चों जवाहरलाल नेहरू जी जो हैं अपनी बच्ची को यानी कि अपनी पुत्री को छोटी-छोटी जो कहानियां हैं, छोटे-छोटे देश के जो हाल हैं, उसे बता करके क्या करना चाहते हैं, चाहते हैं कि वो अपने उनको अपने जीवन में उतार लें। ठीक है, यह तुम तुम जानती ही हो कि यह धरती करोड़ों वर्ष पुरानी है और बहुत दिनों तक इसमें कोई आदमी न था। आदमी से पहले सिर्फ जानवर थे। जानवर से पहले एक ऐसा समय था जब इस धरती पर कोई जानदार चीज ना थी। तो बच्चों हम भी जानते हैं, हम तुम सब भी जानते हैं कि ये धरती कैसी है, बहुत ही हजारों लाखों खरबों साल पुरानी है, है ना। और धरती में एक समय ऐसा था कि जब इस धरती में कोई भी आदमी नहीं रहता था, है ना। जैसे आज हम रहते हैं इस तरह कोई आदमी नहीं रहता था। पूरी हमारी धरती कैसी थी, वीरान थी। यहाँ पर क्या था, यहाँ ना कोई जानवर था, ना कोई आदमी था, ना कोई कीड़े मकोड़े थे, कुछ भी नहीं था। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे यहाँ धरती में जीवन का प्रारंभ हुआ, है ना। धीरे धीरे जीवन का प्रारंभ हुआ और इस तरीके से जीवन एक क्रम में आगे बढ़ते बढ़ते क्या हुआ, अब मनुष्यों का जन्म हुआ है। ठीक है, ये सब आप अपनी साइंस की बड़े आगे जाकर के जब क्लासेस में जाएंगे तो वहाँ पर आप उसको डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, यह दुनिया हर तरह के जानवर और आदमियों से भरी हुई है। उस जमाने का ख्याल करना भी मुश्किल है जब यहाँ कुछ ना था, लेकिन विज्ञान जानने वालों ने और विद्वानों ने जिन्हें इस धरती के विषय को खूब सोचा और पढ़ा लिखा है, ऐसा समय था जब धरती बेहद गर्म थी, जब इस धरती पे कोई जानदार चीज़ नहीं रह सकती थी। अगर हम उस समय की उनकी किताबें पढ़ें और पहाड़ों और जानवरों की पुरानी हड्डियों को देखें तो हमें खुद मालूम होगा कि ऐसा समय जरूर रहा होगा। तो बच्चों जवाहरलाल नेहरू जी बताते हैं कि क्या था, एक समय ऐसा था जिसमें धरती पूरी बहुत ज़्यादा गर्म थी, इतनी ज़्यादा गर्म थी कि कोई भी जीव, जंतु, मनुष्य, यहाँ तक कि कोई छोटा सा कीड़ा भी, कोई भी प्राणी इस धरती में जीवित नहीं रह सकता था, क्योंकि वो गर्मी कैसी थी, बहुत ज़्यादा तीव्र थी, है ना। उस समय के हाल को जानना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बच्चों हम ये भी जानते हैं कि मनुष्य कैसा है। मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो अपने दैनिक जीवन की चीज़ों को भूल जाता है, है ना। अब आज से कोई आपसे दस साल पहले की बात पूछे तो शायद आप बता दोगे, सौ साल पहले की बात पूछे तो शायद आप मुश्किल बता पाओगे, क्योंकि उस समय तो आप थे नहीं, है ना। अब कि कोई भी मनुष्य का जो जीवन है वो कितना होता है, सौ वर्ष का। अभी धरती कितनी पुरानी है, करोड़ों अरबों वर्ष, करोड़ों अरबों वर्ष पुरानी। तो उस समय की बातों का हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, तो जो वैज्ञानिक जो होते हैं वो क्या करते हैं, जो प्रमाण मिलते हैं उन प्रमाणों की जांच करते हैं, ठीक है। क्या जांच करते हैं, कार्बन डेटिंग करते हैं, उससे अनुमान लगाते हैं कि पहले का समय कैसा रहा होगा, ठीक है। तो जो जीव जंतु कभी हुए होंगे, उसके बाद जब धरती में जीवन पनपा होगा तो उनकी हड्डियों को देख करके ऐसा महसूस होता है या हमें मालूम होता है कि ऐसा समय एक बार हमारी धरती में अवश्य रहा होगा जब धरती बहुत ज़्यादा गर्म रही होगी, ठीक है। तुम इतिहास की किताबों में पढ़ सकती हो, लेकिन ज़माने में पुराना आदमी पैदा ही ना हुआ था तो किताबें लिखता कौन, है ना। तब उस समय की बातें हमें कैसे मालूम होती? यह तो हो ही नहीं सकता था कि हम घर बैठे बैठे एक चीज़ सोच निकालें। यह मज़े की बात होती, क्योंकि जो हम जो चीज़ सोच लेते वह सुंदर परियों की कहानी गढ़ लेते। तो बच्चों, जवाहरलाल नेहरू जी वही बात कर रहे हैं कि उस समय की बातों को हम क्या कर सकते थे, जान नहीं सकते हैं। इतिहास की किताबों में हम उन बातों को पढ़ते, लेकिन क्या था, उस समय कोई मनुष्य पैदा ही ना था, तो किताबें कौन लिखता, है ना। जानवर तो किताबें लिख नहीं सकते थे, और जीवन था वो काफ़ी वर्षों बाद धरती में आया था। तो उस समय वैज्ञानिकों ने खोज के आधार पर ही क्या करा है, चीज़ों को लिखा है। लेकिन खुशी किस बात की है, उस पुराने ज़माने की लिखी हुई किताबें ना होने पर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें से हमें उन्हीं बातें, उतनी ही बातें मालूम होती हैं जितनी किसी किताब से होती। तो जवाहरलाल नेहरू जी क्या कह रहे हैं कि खुशी है, हमें क्या है, बहुत ज़्यादा खुशी है। और खुशी किस बात की है कि वो किताबें तो नहीं हैं, लेकिन हमारे पास ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसी ऐसी वस्तुएं उपलब्ध हैं जो हमें उस समय की जानकारी का पूरा पूरा आभास करा देती हैं कि उस समय क्या रहा होगा और स्थिति कैसी रही होगी, ठीक है।
ये पहाड़, समुद्र, सितारे, नदियाँ, जंगल, जानवरों की पुरानी हड्डियाँ और इसी तरह की कितनी ही चीज़ें हैं जिन्हें इस, जिनसे इस हमें इस दुनिया का हाल मालूम हो सकता है है ना? तो जवाहरलाल नेहरू जी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को गिना रहे हैं। कौन कौन सी चीज़ें? पहाड़, समुद्र, है ना, जानवरों की हड्डियाँ और भी बहुत सारी चीज़ें जो क्या कराती हैं, हमें पुराने समय का आभास कराती हैं। ठीक है? मगर हाल जानने का असली तरीका यह नहीं है कि हम केवल दूसरों की लिखी किताबें पढ़ लें, बल्कि खुद संसार रूपी पुस्तक को पढ़ें। मुझे आशा है कि पत्थर और पहाड़ों को पढ़कर तुम थोड़े ही दिनों में उनका हाल जानना सीख जाओगी। तो जवाहरलाल नेहरू जी कह रहे हैं कि ये दुनिया का हाल जानने का तरीका ये नहीं है कि तुमने किसी की भी किताब पढ़ ली और तुम्हें उसका दुनिया का हाल मालूम हो गया, क्योंकि क्या हम जान सकते हैं कि जिस आदमी ने वो किताब लिखी है उसमें कितनी सच्चाई है, है ना? इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमें खुद से उस किताब को पढ़ना चाहिए, तो क्या होगा, हमें वास्तविक हाल की जानकारी होगी। तो यही नेहरू जी भी कहते हैं कि तुम बच्ची, तुम अगर खुद पढ़ोगी तो ये पहाड़ पर्वत, है ना, पठार, जितनी भी चीज़ें हैं सबका हाल धीरे धीरे जानना सीख जाओगी। सोचो कितनी मज़े की बात है, एक रोड़ा।